अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आज हम इस्लाम पर उछाले गए एक और एतराज़ पर बात करेंगे। बहुत से लोगों को चांद पर थूकने का शौक़ होता है, मगर क्या किया जाए, चांद पर थूकने वाले का थूक खुद उसके मुंह पर ही पड़ता है। दुनिया भर में कहीं भी कोई जुर्म हो तो उनकी तान आकर मुसलमानों पर ही टूटती है। ये वीडियो देखें।
तो मतलब ये रहा कि अगर आप एक को ही इतनी दर्दनाक मौत दे दो कि उससे बाकी जो नौ है वो अपने आप ही डर जाएं।
बाकी डर जाए, बाकी सारा समाज डर जाए, एक की मौत से ही सारा समाज डर जाए।
जी।
आपने अभी देखा होगा कमलेश तिवारी की हत्या हुई, तो कमलेश तिवारी जी की हत्या यही तो कहना चाहते थे कि हम इसकी गर्दन काट के हाथ में लेना चाहते।
और वो जी जी।
इस वीडियो में ये जनाब कहते हैं कि आपने अभी देखा होगा कमलेश तिवारी की हत्या हुई, तो कमलेश तिवारी के हत्यारे यही तो कहना चाहते थे कि हम उसकी गर्दन काट कर हाथ में लेना चाहते हैं। फिर वीडियो में बड़े धड़ल्ले से कमलेश तिवारी के कत्ल का इल्ज़ाम मुसलमानों पर लगा दिया जाता है। आइए अब इस एतराज़ का पोस्टमार्टम करते हैं ताकि पता तो चले कि इसकी हकीकत क्या है। हम बता दें कि कमलेश की हत्या अक्टूबर 2019 को हुई थी। इस मर्डर केस के बारे में सबसे सच्ची बात या तो कातिल खुद बता सकता है, या जिसका कत्ल हुआ है, या मकतूल के घर का ही कोई आदमी बता सकता है। आइए सबसे पहले कमलेश तिवारी की सबसे आखिरी वीडियो को देखते हैं कि कमलेश को किन लोगों से खतरा था। ये वीडियो देखें।
जब संघ का पदाधिकारी कार्यकर्ता, भाजपा का पदाधिकारी कार्यकर्ता मरता है तो मैं ये नहीं सोचता हूं कि वो संघ और भाजपा का है, हम चुप रहे। हम ये सोचते हैं कि वो हिंदू है। ये भले मैं जेल चला जाता हूं, ये भले मेरे लिए षड्यंत्र रचते हैं, लेकिन इनके कार्यकर्ताओं के लिए भी मेरे दिल में दर्द होती है और मैं लड़ने निकल पड़ता हूं इन के लिए जो मेरे पीछे दिन रात पड़े हुए हैं, मेरी हत्या की साजिश रचते, मेरी सुरक्षा हटा दिया योगी सरकार के आते ही। फिर भी मैं लड़ रहा हूं और इन्हें यह दिखा रहा हूं कि मैं अपने दम पे लड़ रहा हूं और हिंदुओं के लिए लड़ूंगा।
अब कमलेश के इस बयान के बाद ये बात साबित हो जाती है कि कमलेश के कत्ल की साजिश रचने वाले संघ और भाजपा के लोग थे। इसी तरह उसकी सिक्योरिटी कम करने की जिम्मेदार योगी गवर्नमेंट ही थी। इन सब के बावजूद मुसलमानों पर एतराज़ करना कितनी बेशर्मी की बात है। और ये एतराज़ करने वाले इक्का दुक्का नहीं, कई एक हैं जो इस्लाम दुश्मनी में बिल्कुल अंधे हो चुके हैं। मिसाल के तौर पर इन साहब को सुने।
तो ये गज़वा हिंद है क्या बेसिकली? ये गज़वा हिंद वही है जो कमलेश तिवारी के साथ हुआ है।
ये सज्जन मुसलमानों को कमलेश तिवारी का कातिल कहकर रुकते नहीं, बल्कि आगे कहते हैं कि गज़वे हिंद क्या है। ये गज़वे हिंद वही है जो कमलेश तिवारी के साथ हुआ। पूरे 50 मिनट के लेक्चर में सिर्फ उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ जहर उगला है। उनकी 50 मिनट की वीडियो का टॉपिक ही है कमलेश तिवारी की हत्या गज़वे हिंद का रास्ता है। अब आप खुद सोचें, अगर वाकई कमलेश तिवारी की हत्या में मुसलमानों का कोई रोल होता तो ये लोग कितना बदनाम करते, जबकि हम कमलेश तिवारी की ज़बानी आपको दिखा चुके हैं कि कमलेश तिवारी की हत्या करने वाले कौन लोग हैं। आइए अब कमलेश तिवारी की मां से जानते हैं कि कमलेश का कातिल कौन है। ये वीडियो देखें। इस केस में सबसे अहम कमलेश तिवारी की मां का यह बयान है। कमलेश तिवारी की मां कुसुम तिवारी ने साफ तौर पर मीडिया के सामने ये बयान दिया।
पहले मेरा एक सवाल सुनिए, हिंदू मुसलमान का शब्द आपने उठाया, हमने नहीं उठाया।
जी।
कि तीन चार साल पहले जो उन्होंने बयान दिया था तभी हिंदू मुसलमान हुआ था, हमने नहीं उठाया, आपने उठाया।
जी। जी।
क्यों हमको गुमराह कर रहे हो?
जी।
आपने उठाया, हमने नहीं उठाया। और फिर आपने क्या कहा कि आप हिंदू मुसलमान करके दंगा कराना चाहते? क्या चाहते हो आप लोग?
नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि भावनाओं से
आप कहते हो कि हिंदू मुसलमान पहले हुआ था और फिर हमसे कहते हो हिंदू मुसलमान करके दंगा कराना चाहती हो।
यो, यो, योगी जी क्यों जलते थे कमलेश जी से?
खेल खेलना बंद कर दो।
आपने ऐसा क्यों कहा?
सरकार के खिलाफ बोल नहीं सकते, जनता के खिलाफ बोल सकते हो।
हिंदू मुसलमान आप चैनल वाले करते हो, सरकार के खिलाफ नहीं बोल सकते क्योंकि बोलोगे तो चैनल बंद हो जाएगा। इसमें हिंदू मुसलमान का लफ्ज लाकर लोगों को क्यों गुमराह कर रहे हो? हिंदू मुस्लिम का खेल खेलना बंद कर दो। तुम लोग सरकार के खिलाफ तो बोल नहीं सकते, जनता के खिलाफ खूब बोलोगे। यह है कमलेश तिवारी की मां का बयान। हम कमलेश तिवारी की मां के बयान का यह हिस्सा खासकर दोहराना चाहेंगे कि इसमें हिंदू मुसलमान का लफ्ज लाकर लोगों को क्यों गुमराह कर रहे हो और हिंदू मुस्लिम का खेल खेलना बंद कर दो। इसी तरह इस वीडियो को देखें, इसमें उनकी मां ने बीजेपी नेता शिव कुमार गुप्ता और योगी मोदी का कत्ल कराने वाला बताया है और कैमरे के सामने कहा कि हम शिव कुमार गुप्ता को मार डालेंगे, काट डालेंगे।
उनसे क्या क्या दुश्मनी क्या रंजिश
क्या रंजिश थी आपके भैया की,
हाँ, हमसे हमसे उनसे रंजिश
थी माता जी? नहीं, उनसे आपके बेटे की।
आपके बेटे की?
हमारे इसकी ये मंदिर, ये मंदिर, ये मंदिर का
हाँ।
अध्यक्ष बने हैं चार सौ बीस से बनकर जबरदस्ती अध्यक्ष हैं और उन्हें तो मुकदमा भी दायर कराए हैं, मुकदमा भी दायर किए हैं।
ये अध्यक्ष सुकुमार गुप्ता जबरदस्ती अध्यक्ष बन के और हर जगह लिखते हैं और मुकदमा उन्हीं से चलता है। उन्होंने इनको मरवा दिया, इनके आगे उनकी दाल नहीं गली। भारतीय जनता पार्टी की योगी की नहीं दाल गली, इसलिए उन्होंने मरवा दिया। लेकिन हम अभी जिंदा हैं, हम जिंदा हैं, हम शिव कुमार गुप्ता को मार डालेंगे, हम मार डालेंगे, काट डालेंगे इनको, आगे कहेंगे।
अब आइए मर्डर कैसे हुआ था इस पर भी बात कर लेते हैं। कमलेश तिवारी का लखनऊ में उसके घर पर ही गला रेत कर कत्ल कर दिया गया और गोली भी मारी गई। कमलेश तिवारी कत्ल मामले में कमलेश का कातिलों से फोन पे बात होना, फिर उन दोनों का सुबह मिठाई का डब्बा साथ लिए कमलेश के घर पहुंचना, जहां उसने अपना दफ्तर बनाया हुआ है, और इत्तेफाक से गनर का ड्यूटी पे ना आना और दफ्तर के बाहर तैनात सिपाही का उसी वक्त सोए रहना, जिसकी वजह से मिलने आए दोनों शख्स की पूरी तरह से जांच ना करना, ये सब कुछ इत्तेफाक था या फिर लापरवाही या मिली भगत और सोची समझी साजिश, ये तो अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है। लेकिन कमलेश और दोनों कातिलों के दरमियान हुई गुफ्तगू, चाय पानी, दही बड़े और साथ बैठकर खाना, फिर कमलेश का अपने नौकर सौराष्ट्र जीत को पान लाने के लिए बाहर भेजना, जैसा कि कमलेश के बेटे का चश्मदीद बयान है।
जी, यही सवाल अभी भी बना हुआ है। पुलिस इस बात की तफ्तीश कर रही है कि आखिर जो तीन लोग हैं उसमें एक महिला कौन है और जो दो हमलावर हैं वो हमलावर कौन है। भगवा कपड़े में आए थे। मेरे साथ ऋषि हैं जो कमलेश तिवारी के बेटे हैं और कल ये उसी घर में मौजूद थे जहां पर हत्या हुई। ऋषि, ये बताइए कल क्या हुआ?
कल साढ़े बारह एक के बीच में, बारह बारह बजे के बीच में, साढ़े ग्यारह बजे के बीच में दो लोग मिलने आए।
अच्छा, कोई महिला आई थी क्या पहला?
महिला नहीं आई थी, नहीं, दो लोग आए थे आदमी।
महिला नहीं आई, सिर्फ दो ही लोग आए।
पापा ने पापा ने ऊपर बैठा ला उनको। पापा ने कहा बेटा दही बड़े लिया इन लोगों के लिए, दही बड़े ला के खिलाए, पानी पिलाया। फिर मैं नीचे चला गया रोहित के साथ में, जो रोहित ड्राइवर है, पापा का ड्राइवर, मैं और वो नीचे बैठे हुए थे। और सौराष्ट्र जीत सिंह जो वहाँ से कुशीनगर से आया हुआ था वो मसाला लेने गया।
अच्छा, जो आए थे उन्होंने कोई नाम बताया?
नाम मैं नहीं सुन पाया, नहीं। और जो मेन सिक्योरिटी गार्ड था वो सो रहा था।
अच्छा, सिक्योरिटी गार्ड था कि नहीं?
जो हाँ मेन गवाह है उसको पुलिस ने हिरासत में ले रखा।
इससे ये पता चलता है कि कत्ल से पहले वहां का माहौल कितना खुशगवार था और रंजिश जैसी कोई बात ही नहीं थी, बल्कि माहौल उस तरफ इशारा कर रहा है कि यकीनन उन दोनों कातिलों की कमलेश से करीबी और पुरानी दोस्ती रही होगी, वरना क्यों कमलेश जैसा शख्स उन दोनों की इतनी खातिर तवाज़ो करता, जबकि आज के ज़माने में सगे रिश्तेदारों को जल्दी से पानी नहीं पूछा जाता है। ऐसे में वहां पे अनजान अजनबियों को चाय, दही बड़े और पान से मेहमान नवाजी करना बहस का मौजू है। साथ ही कमलेश तिवारी की मां चीख चीख कर कह रही हैं कि उसके लड़के को योगी जी और शिव कुमार गुप्ता ने मरवाया है, मगर पुलिस और न्यूज़ चैनल्स उसे मुसलमानों से जोड़ रहे हैं। मोहतरम नाज़रीन, फैसला हम आपके सुपुर्द करते हैं, आप खुद सोचें और गौर करें कि क्या मुसलमानों पर यह इल्ज़ाम नहीं। इसी के साथ मैं होता हूं आपसे रुखसत। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।